अस्सलामुअलैकुम, welcome back to food video. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ pineapple upside down cake, वो भी विदाउट ओवन। बहुत ही आसान रेसिपी के साथ। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बाउल में 100 ग्राम यानी हाफ कप मक्खन ले लें और इसको अच्छे से बीट कर लें। आप इसको हैंड विस्क या कांटे से भी बीट कर सकते हैं। आप बटर की जगह ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बटर से केक ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। अब इसमें एक कप पिसी हुई चीनी ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से बीट कर लेंगे। किनारों से भी सारा सेंटर में करते जाएंगे। इसको अच्छे से बीट करना है कि चीनी मक्खन में मिक्स हो जाए। अब इसमें तीन अंडे बारी बारी करके ऐड कर देंगे और बीट कर लेंगे। अंडे भी अच्छे से बीट हो गए हैं। अब half teaspoon vanilla essence add करेंगे, एक चुटकी नमक और डेढ़ टीस्पून बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे। हमने डेढ़ कप मैदा छान के रख लिया था। अब थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। इसको हम कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स करेंगे। अब इसमें half cup pineapple juice add करेंगे। और अच्छे से मिक्स करके स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। देखिए स्मूथ सा बैटर रेडी हो गया है। इसको हम पतीले में बनाएंगे। पतीले में रेत बिछा लें और ऊपर कोई स्टैंड या प्लेट उल्टी करके रख दें। इसको मीडियम फ्लेम पे 15 मिनट प्री हीट कर लेंगे। अब एक पैन लें, उसमें 100 ग्राम यानी आधा कप मक्खन डाल दें। मक्खन ना हो तो आप घी या ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें 6 टेबलस्पून ब्राउन शुगर, नहीं हो तो वाइट शुगर ही डाल दें और फ्लेम ऑन करके इनको थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेंगे। तकरीबन 2 मिनट हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक केक पैन लेंगे और इसको केक पैन में डाल देंगे। अब इसके ऊपर pineapple के स्लाइसेस लगा देंगे और कुछ चेरीज भी लगा देंगे और ऊपर से केक का बैटर जो तैयार करके रखा था वो डाल देंगे।
और इसको प्लेन कर लेंगे। इसको पतीले में 40 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे बेक कर लेंगे। 40 मिनट के बाद केक बन के रेडी है। देखा आपने इसको बनाना कितना आसान था। देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट है। हम्म, बहुत ही यमी भी है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह पाक हम सबको हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन।